Outlined का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Outlined का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो एडजेक्टिव के रूप में उसे Outlined कह सकते हैं, जिसे आउटलाइन किया गया हो या जो आउटलाइन किया गया हो। इसके अलावा Outlined जो है वो आउटलाइन का past tense और past participle भी होता है, यानी कि आउटलाइन की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Outlined. और आउटलाइन का अर्थ होता है खाका बनाना, नक्शा तैयार करना, रूपरेखा लगाना या दर्शाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने ब्रिटिश सत्ता की सीमाओं को रेखांकित किया तो आप कहेंगे he outlined the limits of British power. He outlined the limits of British power. या अगर आप ये कहना चाहें कि हमने प्रस्ताव पर अपनी मुख्य आपत्तियों को रेखांकित किया तो आप कहेंगे we outlined our main objections to the proposal. We outlined our main objections to the proposal.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।